नमस्कार, आप देख रहे हैं JJN News. मैं हूं आपके साथ Renu Sunita. बॉलीवुड और टीवी इंडस्ट्री की मशहूर अदाकारा सुरेखा सीकरी का आज सुबह निधन हो गया। कलर्स चैनल के फेमस डेली सोप balika vadhu में दादी सा का किरदार निभा चुकी 75 साल की सुरेखा सीकरी का कार्डियक अरेस्ट से निधन हो गया। बता दें कि पिछले कुछ समय से वो बीमार चल रही थी। उन्हें दूसरी बार ब्रेन स्ट्रोक हुआ था। इससे पहले उन्हें पिछले साल ब्रेन स्ट्रोक हुआ, जिसके बाद उन्हें अस्पताल से इलाज के बाद छुट्टी मिली थी। आपको बता दें कि वो पैरालिसिस का भी शिकार हो गई थी। सुरेखा सीकरी का जन्म 19 अप्रैल 1945 को दिल्ली में हुआ था। उनका बचपन उत्तराखंड के अल्मोड़ा और नैनीताल में बीता। उन्होंने साल 1971 में नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा से एक्टिंग में ग्रेजुएशन की डिग्री हासिल की। अपने फिल्मी करियर में सुरेखा सीकरी ने बहुत सी ऐसी फिल्में की हैं जो हमारे समाज की रूढ़िवादी सोच को दर्शाती हैं और साथ ही वो अपनी फिल्मों से समाज की सोच को बदलने की कोशिश करती रहीं। उन्होंने बहुत सी फिल्मों में काम किया, लेकिन उन्हें पहचान टीवी सीरियल balika vadhu के किरदार दादी सा से मिली, जिसके लिए उन्हें बहुत से अवार्ड भी मिले हैं। इसके बाद फिल्म बधाई हो में उनके किरदार को लोगों ने बहुत पसंद किया। उनको इस फिल्म के लिए national award for best supporting actress, Filmfare award for best supporting actress और screen award for best supporting actress मिले थे। उनको आखिरी बार जोया अख्तर की फिल्म घोस्ट स्टोरीज में देखा गया था, जो पिछले साल ओटीटी प्लेटफॉर्म पर रिलीज हुई थी। फिलहाल के लिए इतना ही। देखते रहिए JJN News.